हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel online chemistry with ATAL PATIDAR में आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज के वीडियो में Unit 9 Coordination Compounds का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हम करने वाले हैं। ये जो टर्मिनोलॉजी है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से रिलेटेड, ये मैंने आपको IUPAC nomenclature जब करवाया था उसी वीडियो में अच्छे से क्लियर कर दिया था, बट थ्योरी नहीं थी वहाँ पर, ठीक है। तो थ्योरी भी अवेलेबल हो जाएगी आपको यहाँ पर और अच्छे से और डिस्कस कर लेंगे हम ये जो टर्म, टर्मिनोलॉजी है इसके बारे में, ठीक है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। टर्मिनोलॉजी हमें पढ़ना है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से रिलेटेड। तो यहाँ पर दो एग्जाम्पल मैंने लिए हैं। तो यहाँ पर जो K four and F E C N का होल सिक्स, आपको दो पार्ट दिख रहे होंगे यहाँ पर भी और इस एग्जाम्पल में भी। चलिए पहले फर्स्ट एग्जाम्पल को पूरा क्लियर कर लेते हैं। दो पार्ट दिख रहे हैं, फर्स्ट है स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर एंड सेकेंड है स्क्वायर ब्रैकेट वाला पार्ट, ठीक है। तो जो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर वाला पार्ट हो, चाहे वो लेफ्ट साइड में हो चाहे वो राइट साइड में हो, किसी भी साइड में हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं है उस, उससे, ठीक है। तो ये स्क्वायर ब्रैकेट है, इससे बाहर जो भी हो लेफ्ट या राइट में, तो वो हमारा कहलाएगा आयोनाइजेशन स्फीयर, जिसे हम काउंटर आयन भी कहते हैं, ठीक है। काउंटर आयन या इसे हम आयोनाइजेशन स्फीयर भी कहते हैं, ठीक है। काउंट, काउंटर आयन या फिर आयोनाइजेशन स्फीयर, कौन? जो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर हो, लेफ्ट में, लेफ्ट में हो या राइट में हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अब स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आपको दो चीजें दिख रही हो, दिख रही होगी, एक स्मॉल ब्रैकेट भी दिख रहा होगा और एक स्मॉल ब्रैकेट के बाहर कुछ लिखा हुआ है, एफ ई लिखा हुआ है, है ना। तो देखिए स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर, सॉरी स्मॉल ब्रैकेट के बाहर जो है, है ना, ये एफ ई, ये इसका क्या कहलाएगा, इस कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का Central Metal Atom कहलाएगा। Central Metal Atom कौन है यहाँ पर? Fe। Central Metal Atom या फिर आयन भी हम इसे कहते हैं, ठीक है। तो Fe क्या काम करता है, मैं इसको थोड़ा सा डिफाइन कर देता हूँ कि Fe जो है वो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर प्रेजेंट रहेगा हमेशा हमेशा हमेशा, और जो सॉरी Fe नहीं, central metal atom, central metal atom हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर प्रेजेंट रहेगा। फिर सेंट्रल मेटल एटम सिर्फ और सिर्फ एक ही हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ एक ही सेंट्रल मेटल एटम हो सकता है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। और ये सेंट्रल मेटल एटम क्या करता है, ये जो लिगेंड्स होते हैं, यहाँ पर ये जो सी एन है ये लिगेंड है, है ना। तो सी एन जो लिगेंड है, तो इन लिगेंड से इलेक्ट्रॉन पेयर्स लेने का काम करता है, एक्सेप्ट करने का काम करता है। तो इसीलिए ये एक लुईस एसिड, लेविस एसिड के जैसे भी बिहेव करता है, ठीक है। तो और एक बात इससे रिलेटेड और बता दूं कि ये मैक्सिमम डी ब्लॉक एलिमेंट रहने वाला है, क्योंकि मैं, जो डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं उनमें डी ऑर्बिटल्स ब्लैंक रहते हैं, है ना, मतलब खाली रहते हैं, फुल फील्ड नहीं रहते हैं, हाफ फील्ड रह सकते हैं। तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन पेयर कब लेगा, जब इसके पास रखने की जगह होगी इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है। तो यहाँ पर डी ऑर्बिटल्स थोड़े से वेकेंट रहते हैं, तो इसीलिए ये जो लिगेंड्स इलेक्ट्रॉन पेयर देते हैं ये इनको एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये डी ब्लॉक एलिमेंट रहेंगे, ऐसा भी आप लिख सकते हैं डेफिनेशन में। लेविस एसिड होते हैं, ये भी आप लिख सकते हैं एग्जाम में, है ना, इसकी डेफिनेशन में। तो I hope जो Central Metal Atom है वो आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। अब यहाँ पर जो सी एन का होल सिक्स लिखा है, इसका मतलब होता है कि ये लिगेंड है, है ना। सी एन क्या है, लिगेंड है, और लिगेंड नेगेटिव आयन वाले भी हो सकते हैं, है ना, नेगेटिव आयंस भी हो सकते हैं। इसके अलावा न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स, न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं लिगेंड, और नेगेटिव नेगेटिव आयंस भी हो सकते हैं लिगेंड, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब कि उनके पास lone pair of electron present रहना चाहिए, बस इतनी सी बात है। यहाँ पर देखिए एन एच थ्री भी ये लिगेंड हो सकता है, क्योंकि नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर है, है ना। तो न्यूट्रल भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, जैसे कि सी एल नेगेटिव है ना, नेगेटिव है यानी कि लोन पेयर तो ऑब्वियसली होगा ही होगा, है ना। C L negative, B R negative, halogens जो होते हैं नेगेटिव आयन वाले, वो सभी के सभी लिगेंड्स होते हैं। तो I hope ligand आप अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे। ये लिगेंड क्या करते हैं, Central Metal Atom को इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं और फिर ये दोनों आपस में कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। सो इसीलिए गाइज ऐसे कंपाउंड Coordination Compounds कहलाते हैं, क्योंकि ये कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेट बॉन्ड से आपस में जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है। और ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन पेयर्स को डोनेट करते हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन पेयर्स डोनेट करेंगे, ठीक है। और किसे करेंगे, Central Metal Atom को, ठीक है। यहां पर लिख देता हूं मैं, इलेक्ट्रॉन पेयर्स रिसीव करेंगे, और किससे रिसीव करेंगे, लिगेंड से, ठीक है। बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा I hope, ठीक। अब यहां पर ये जो सिक्स लिखा है, इस सिक्स का मतलब होता है Coordination Number, Coordination Number. अब Coordination Number का मतलब क्या है, इसको अगर डिफाइन करें तो कैसे कर सकते हैं, मतलब कि Coordination Number वो नंबर है जो Central Metal Atom जितने लिगेंड से जुड़ा हुआ है, Central Metal Atom जितने लिगेंड से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर सिक्स लिगेंड है तो इसका Coordination Number क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये हमेशा पॉजिटिव में रहता है, नेगेटिव में नहीं रहेगा। एक बात और बता दूं मैं, तो Coordination Number का मतलब ये है कि कितने लिगेंड कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं Central Metal Atom के साथ में, बस वही उसका Coordination Number हो जाएगा। एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में पूछ सकता है ये, अगर कंपाउंड दे दिया और फिर लिख सकता है कि इसमें Coordination Number कितना है, तो यहाँ पर Coordination Number सिक्स हो जाएगा। जितने लिगेंड कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं Central Metal Atom के साथ में, या जितने लिगेंड इलेक्ट्रॉन पेयर्स डोनेट कर रहे हैं Central Metal Atom को, वही उसका Coordination Number रहेगा, ठीक है। अब एक बात और कि ये जो पूरा स्फेयर दिख रहा है आपको यहाँ से लगा के यहाँ तक, ये जो एफ ई, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, एफ ई सी एन का होल सिक्स, ये के फोर को नहीं लिखा है हमने, है ना, के फोर नहीं लिखा है, सिर्फ ये इतना सा एफ ई सी एन का होल सिक्स, इस पूरे को, ये जो पूरा है इसको हम कहते हैं coordination entity, sorry coordination sphere, coordination, coordination sphere, ठीक है, Coordination Sphere कहलाएगा ये, है ना। बाहर का आयोनाइजेशन स्फीयर, स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर आयोनाइजेशन स्फीयर, स्क्वायर ब्रैकेट वाला पूरा पार्ट, है ना, साथ में लिगेंड भी है, साथ में Central Metal Atom भी है। जो स्क्वायर ब्रैकेट है इस पूरे को हम कह सकते हैं Coordination Sphere. अब यहां पर जो Fe and C N है, इन दोनों को हम क्या कहेंगे, तो इन दोनों को हम कहेंगे Coordination Entity, Coordination Entity, ठीक है, क्लियर हुआ? हर एक बात मैंने आपको अच्छे से क्लियर करवा दी है। चलिए सेकेंड एग्जांपल हम जल्दी से कर लेते हैं। आपको पता है यहां पर देखिए ये जो पूरा स्क्वायर ब्रैकेट है, ये पूरा स्क्वायर ब्रैकेट क्या कहलाएगा, Coordination Sphere, ठीक है, Coordination Sphere. ये Cl क्या है, काउंटर आयन है, काउंटर आयन है। यहां पर ये जो Cr है ये क्या है, Central Metal Atom या फिर Central Metal आयन, ठीक है। H2O ये क्या है, लिगेंड है, है ना, मैंने बताया था आपको न्यूट्रल लिगेंड भी हो सकता है। यहाँ पर देखिए लोन पेयर होते हैं, ठीक है, तो H2O एक न्यूट्रल लिगेंड है, वो भी हो सकता है। Cl ये भी क्या है, लिगेंड है। मैंने बताया था आपको कि लिगेंड जो है वो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ एक रहेगा Central Metal Atom, ठीक है, Central Metal Atom एक ही है, लिगेंड दो टाइप के हैं, ठीक। अब यहाँ पर जो Coordination Number अगर देखें तो फोर ये है और टू ये है, ठीक है, तो इसका Coordination Number क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर यही है। अब इसके अगर, हाँ एक चीज़ और भूल गए थे हम, oxidation number. चलिए इसकी oxidation number कैसे कैलकुलेट करते हैं, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, इसकी oxidation number अगर हमें कैलकुलेट करना है तो oxidation number हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, यहाँ पर फोर है तो फोर लिखा हमने, पोटेशियम पे प्लस वन चार्ज होता है, वन लिखा, प्लस एफ ई की हमें कैलकुलेट करना है, Central Metal Atom जो होता है उसकी ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट हम कैलकुलेट करते हैं। तो इसके लिए हम एक्स सपोज कर लेंगे, प्लस सिक्स साइनाइड है, एक साइनाइड पे माइनस वन, और इस पूरे पे चार्ज कितना है, जीरो है, क्योंकि ये अभी ये एक न्यूट्रल कंपाउंड है। आप देखेंगे प्लस माइनस भी जो Coordination Compounds होते हैं उन पर लगे हुए, ठीक है, तो यहाँ पर अभी जीरो है, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, four plus x minus six is equals to zero, तो x is equals to ये माइनस सिक्स उधर जाएगा प्लस सिक्स हो जाएगा, ये प्लस फोर उधर जाएगा माइनस फोर हो जाएगा, तो X is equals to plus two. तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, प्लस टू। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, IUPAC nomenclature के लिए। तो अगर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आपने नहीं लिखी, और प्लस टू कैसे लिखना है, रोमन में लिखना है आपको, ठीक है। तो ये इस तरह से हम ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो आई होप दोनों ही एग्जाम्पल में आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लियर हो चुका है कि Central Metal Atom क्या है, लिगेंड क्या है। लिगेंड ज़्यादा भी हो सकते हैं एक से, Central Metal Atom एक ही होता है, काउंटर आयन क्या है, ये सभी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। इसकी थ्योरी अभी मिलेगी आपको। तो चलिए गाइज, मैंने जो आपको यहाँ पर समझाया था, पहले एक्सप्लेन किया था, उसकी थ्योरी यहाँ पर लिखी है। आप सबसे पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर Coordination Entity की डेफिनेशन लिखी है, ठीक है। Coordination Number की डेफिनेशन भी यहाँ पर लिखी है, है ना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, A G C N, C N two, two negative, तो यहाँ पर कोऑर्डिनेशन नंबर टू है, यहाँ पर माइनस टू नहीं है, यहाँ पर कोऑर्डिनेशन नंबर सिर्फ और सिर्फ टू है, है ना। यहाँ पर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, यानी कि जितने लिगेंड यहाँ पर Central Metal Atom से अटैच है वही उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर है। देखिए यहाँ पर टू है तो टू हो जाएगी इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर, यहाँ पर सिक्स लिगेंड अटैच है तो सिक्स, ठीक। स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर रहेगा, चाहे वो लेफ्ट साइड में हो या राइट साइड में हो, तो वो उसका काउंटर आयन कहलाएगा। यहाँ पर S O four di negative counter ion है, देखिए, है ना, और सी यू एन एच थ्री का होल फोर, ये है Coordination Sphere. चलिए Coordination Polyhedron, यानी कि कौन सी, कौन से अरेंजमेंट में अरेंज रहेंगे जो लिगेंड है वो Central Metal Atom के साथ में, है ना। तो यहाँ पर ये ज्योमेट्री है, मतलब कि Coordination Polyhedron, Polyhedron का मतलब सिंपल से आप समझिए कि ये ज्योमेट्री है, है ना, स्ट्रक्चर है कि कौन सी स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा जो Coordination Compound है वो। लिखा है it is a special arrangement of the ligand atoms that are directly attached to the central metal atom. Example के लिए लिखा है सी ओ एन एच थ्री का होल सिक्स थ्री पॉजिटिव, यहाँ पर इसकी स्ट्रक्चर जो ज्योमेट्री होगी वो ऑक्टाहेड्रल होगी, एन आई सी ओ का होल फोर, इसकी स्ट्रक्चर टेट्राहेड्रल रहेगी, ठीक है। लास्ट है oxidation number, it is defined as the charge it would carry if all the ligands are removed along with electron pairs that are shared with central metal atom, है ना। जो ऑक्सीडेशन स्टेट है इसका मतलब क्या हो सकता है कि जो लिगेंड ने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट किए थे Central Metal Atom को, तो उन सभी को रिमूव कर दिया जाए, हटा दिया जाए, उसके बाद में जो चार्ज यहाँ पर बचेगा Central Metal Atom के पास में, वही उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगी। इसको ऑक्सीडेशन स्टेट या oxidation number भी हम कहते हैं, ठीक है। तो F E C N six four negative, इसकी oxidation number क्या हो जाएगी, प्लस टू, है ना। oxidation number हम कैसे कैलकुलेट करते हैं ये मैंने भी, ये मैंने पहले भी आपको क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है, मेरा समझाने का तरीका आपको बढ़िया लगा है, तो प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दीजिए, ठीक है। चलिए गाइस मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, जय हिंद।